मेडिसिन और हेल्थ से संबंधित जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें MirzaAsfak के चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो में बात करेंगे Vitamin e capsule के बारे में। ये कैप्सूल आपके बालों और स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इन कैप्सूल के सही इस्तेमाल से आप रिंकल्स यानी झुर्रियों से बच सकते हैं, फटे होंठों को मुलायम बना सकते हैं, आंखों के नीचे हुए काले घेरे और छाइयों को ठीक कर सकते हैं और यहाँ तक कि अपने स्ट्रेच मार्क को भी दूर कर सकते हैं। और इसके अलावा भी Vitamin e के और भी एडवांटेज को जानेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। Vitamin e capsule का एक स्ट्रिप लगभग बीस रुपये में आता है, जिसमें दस कैप्सूल रहते हैं और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। आपको करना ये है कि इसके कैप्सूल को ले और एक साफ नीडल से प्रिक करके कटोरी में इसके ऑयल को निकाल ले और अपने स्किन पर अप्लाई करें। इसको किसी ऑयल के साथ मिक्स करके भी लगा सकते हैं। Vitamin e में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट हमारे स्किन और बालों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। इसके ब्यूटी प्रॉपर्टी के कारण आजकल पार्लर्स में भी काफ़ी फेशियल केयर और हेयर ट्रीटमेंट के लिए यूज़ की जाती है। तो अब जान लेते हैं इन कैप्सूल को कहाँ और किस तरह से यूज कर सकते हैं। तो होठों के लिए चाहे फटे होठों को ठीक करना हो या फिर होठों को मुलायम और चमकदार बनाना हो, Vitamin e capsule ऐसे केसेस में काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होते हैं। इसके लिए अपने होठों को पहले पानी से धो ले और फिर Vitamin e से मसाज करें। रात को सोने से पहले अप्लाई करते हैं तो बेटर रिजल्ट मिलेगा। अगर आपके लिप्स के कलर डार्क हैं तो इसे अप्लाई करने से लाइट और पिंक कलर का हो जाएगा। चेहरे के लिए Vitamin e, जिसे स्किन ऑइंटमेंट भी कहा जाता है, इसमें स्किन को ठीक करने की बहुत सी प्रॉपर्टी होती है। तो अगर आपके जितने भी स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे कि पिंपल, एक्ने, घाव के दाग, Dry Skin, सभी इससे ठीक की जा सकती हैं। यह आपके स्किन को मॉइस्ट करता है और हाइड्रेटेड रखता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट अच्छी मात्रा में होने के कारण स्किन सेल को रिपेयर करता है। यह आपको एजिंग होने से भी बचाता है। अगर आपके स्किन पर झुर्रियाँ पड़ रहे हो तो इसे अप्लाई करने पर बेटर रिजल्ट मिलता है। एंटी रिंकल पेस्ट बनाने के लिए आपको लेना है केवल दो कैप्सूल का Vitamin e oil और उसमें मिलाना है एक चम्मच दही, एक चम्मच शहद और एक चम्मच नींबू का रस। इस पेस्ट को कम से कम आधे घंटे तक लगा कर रखें और फिर इसे धो ले। इसे हफ्ते में तीन बार करें और फिर रिजल्ट देखें। अगर आपको चेहरे पर दाग हो या पिंपल हो तो इस कैप्सूल के ऑयल को उस पर डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले अपना चेहरा धो ले और उसके बाद ही ये जेल लगाए। एक से दो हफ्तों तक ऐसा करने पर ही फ़र्क दिखने लगेगा। आँखों के लिए, आँखों के नीचे बढ़ रहे काले धब्बों के लिए भी इसका इस्तेमाल करने पर बेटर रिजल्ट मिलता है। ऐसे में Vitamin e के कैप्सूल से निकले हुए जेल को आंखों के नीचे लगाए और रात भर के लिए छोड़ दे। ये भी एक से दो हफ्तों तक करने पर असर दिखने लगेगा। बालों के लिए Vitamin e बालों के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। इसके इस्तेमाल से बाल घने और मजबूत बनते हैं। दो मुँहे बालों को ठीक किया जा सकता है, Dandruff को हटाया जा सकता है और यहाँ तक कि बालों को झड़ने से भी रोका जा सकता है। आप इसे शैम्पू और कंडेंसर के साथ मिक्स करके लगा सकते हैं। नाखूनों के लिए, अगर किसी का नाखून आसानी से टूट जाते हैं तो Vitamin e के जेल को बादाम के तेल के साथ मिक्स करके लगाने पर नाखून मजबूत हो जाते हैं। स्ट्रेच मार्क को दूर करने के लिए, प्रेगनेंसी के दौरान स्ट्रेच मार्क महिलाओं में सबसे ज़्यादा समस्या देखने को मिलता है। इससे छुटकारा पाने के लिए Vitamin e के दो कैप्सूल के जेल को बादाम या नारियल तेल के साथ मिक्स करके लगाने से ये दाग धीरे-धीरे ठीक हो जाते हैं। एड़ियों के लिए, सर्दियों में अक्सर एड़ियाँ फटने लगती है। इससे बचने के लिए Vitamin e के कैप्सूल का जेल और बादाम के साथ मिक्स करके मसाज करें। इससे आपके फटे एड़ियाँ भी ठीक हो जाएंगी और मुलायम भी हो जाएंगी। तो आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।